हलो गाइस स्वागत एक बिल्कुल ही नए वीडियो में काईस आप अकसर नोटिस करते होंगे कि हर किसी के ग्रूप में एक ऐसा बंदा होता है जिसके computer skills आपसे कई गुना ज्यादा होते मतलब वो बंदा keyboard पे ऐसे हाथ चलाता है जैसे कोई hacker चलाता हो अगर आपको भी वैसा काई computer expert बनना है तो आप ये वीडियो देखके नहीं बन सकते लेकिन इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा ऐसे keyboard शॉटकट्स बताऊंगा जिस सीखने के बाद आपकी ग्रूप में keyboard शॉटकट के मार्मले में तो आपको कोई नहीं आ रहा पाएगा एक बिल्कुल ही नया डेस्टॉप काई सब्साप एक प्रोजेक्ट पे पूरा दिन काम कर रहे हो और अचानक से आपको एक नया काम आता है और अगर उसी प्रोजेक्ट के चलते आप एक नया विंडोस खुलते हो तो आपका पूरा काम स्लो हो जाएगा इसके लिए आपको एक नया डेस्टॉप खोल लिया लेकिन उस पुराने वाले काम का क्या हुआ क्या वो डिलीट हो गया नहीं अगर आपको उसमें जाना है तो फिर सिंपली प्रेस करें विंडोस प्लस कंट्रोल प्लस फॉरवर्ड औन बेकवर्ड बटन प्रेस करके आप स्विच कर पाओग विंडो क्लोज हो जाएगा और आप पुराने वाले विंडोस पे चले जाएंगे नमबर सेवन मिनिमाइज गाइस सपोस्पोस अपने रूम में आप अकेले अपने परसनल चीजों को देख रहे हो और उसी वक्त कोई आपके रूम में चला आता है आप क्या करोगे डिस्प बार के एप को आसानी से कीबोर्ट से कंट्रोल करें सपोस्पोस आपके टास बार में बहुत सारे विंडोस खुले हुए है और आप उसमें नेविगेट करना चाते है एक से दूसरे में जाना चाते है लेकिन आपको माउस उठाना पर रहा है लेकिन आप कीबोर्ट से ही आ आपके 5 नमबर पे हैं, तो आपको माउस से सेलेक करने की जरूरत नहीं है, आप Windows प्लस 5 दबाईए और आपका OBS Studio खुल जाएगा, तो जो भी एप जिस नमबर पे हैं, आप उस नमबर को प्रेस करके उस एप में जा सकते हैं, नमबर 5, Multi Window Setup, गाइस सब्पोज आपको दो एप चाहिए, Multi Window Setup में, और आप अकसर क्या करते हो, कि स्टॉप पे क्लिक करते हो, और साइड में ले जाते हो, तो आपका ये वाला विंडो राइट पे आ जाता है, और आप दूसरे विंडो पर क्लिक करते हो, और दूसरा करना चाहते हो, चूज कर लो, और एंटर कर दो, और लेफ में खुल जाएगा, सपोज आपके विंडोस पे कोई भी एप नहीं खुला है, सिर्फ एक एप है, और आप दूसरे एप को स्प्लिच स्क्रीन में खोलना चाहते हो, तो उसके लिए आपको सिर्फ प्रेस करना है, विंडोस प्लस राइट की बटन, और आपका खुला हुआ एप राइट में चला जाएगा, तो आपको दूसरा एप खोलना है, और आपको प्रेस करना है, विंडोस प्लस लेफ्ट की बटन, वो दूसरा एप लेफ्ट में चला जाएगा, नमबर फॉर, स्विच आप्स, आ सिर्फ आपको प्रेस करना है विंडो प्लस टैब बटन और आपका ये विंडो खुल जाएगा यहां से आप सेलेक कर सकते हो लेकिन गाइस इसको करने का एक और आसा तरीका है ऐसा व्यू आपको लाने की ज़रूरत नहीं है ऐसे व्यू से लेफ राइट क्लिक करके आप अग आपके लिए तो फिर इससे थोड़ा स्लो वर्जन भी है आपके पास उसके लिए आपको प्रेस करना है और प्लस कंट्रोल प्लस टैब इससे आपका ये वाला पॉर्शन प्लूज नहीं होगा और आप लेफ राइट की प्रेस करके आपका एप खुल सकते हो कैस इस वाले पॉर्शन को ध्यान से सुनना क्योंकि ये वाला पॉर्शन सब के लिए बहुत ही इंपोर्टन है जाइस हर कोई बन्दा PC में एक सिचुजिएशन में तो फस्त आये और वह सिचुजिएशन होता है कि आप किसी एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो और आपका एक सॉफ्ट्वेर सिर्फ एक सॉफ्ट्वेर हैंग हो जाता है और उसके लिए आपका पूरा का पूरा विंडो खुल जाएगा और तास मेनेजर में आप कोई भी एप को क्लोज कर सकते हो सपोज एक एप आपका पूरा का पूरा PC हैंग कर रहा है तो फिर आप उस एप को राइट क्लिक करके एंड तास्क अगर करोगे तो फिर वह एप फोर स्टॉप हो जाएगा आपका PC जितना भी हैंग क्यों न ओ तास मेनेजर से आप अगर एपको क्लोज करते हूं तो फिर वह एप क्लोज होना ही हैं इससे क्या होगा कि आपका एक ही डे iata लॉस होगा और बाकि जितने भी एप पे आप काम रहे हो वह सारह का सारा लॉस नहीं होगा तो पीसियो आप's को को री स्टार्ट करन तो फिर आप कीबोर्ट से भी खोल सकते हो बिलकुल ही असान शॉटकट है काइस बस Windows प्लस ए प्रेस करो और आपका फाइल मेनेजर खुल जाता है नमबर वन यूज द बिल्ट इन मैगनिफायर गाइस आप अकसर यूट्यूब वीडियो में देखते होंगे कि कोई एक पोर्षन जो सपोज ये वाला पोर्षन और सपोज ये वाला पोर्षन यूट्यूबर थोरा जूम करके दिखाता है वो आप एडिट में भी कर सकते हो ल आप जूम पोर्षन को माउस से कंट्रोल कर सकते हो कैसा अगर फोरा ज्यादा जूम हो गया तो फिर आप माइनस की प्रेस करके वापस भी जा सकते हो और नार्मल डेस्टप पे जाने के लिए आपको फिर से वींडोब प्लस माइनस की दबाना है और आप नार्मल विंडो पर चले जाओगे तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो ऐसे यह यूसफल वीडियो में लाता रहूंगा बेल आइकन को हिट कर दो ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करो आपको सबसे पहले टार कि जब भी मैं वीडियो अच्छा लोगा तो सब्सक्राइब कर दो वीडियों कर सक्षिग्रा तो सबसे झाले कर दो.